कई दिनों से मीडिया में अटकलें लगाई जा रही थी कि महाराष्ट्र में जल्द ही नया सियासी भूचाल आने वाला है। खबर थी कि महाराष्ट्र के उपमुख्यमंत्री अजित पवार गुट के कुछ नाराज नेता उनके चाचा sharad pawar के साथ वापस जा सकते हैं। आज अचानक अजित गुट के दिग्गज नेता छगन भुजबल पवार से मुलाकात करने पहुंच गए। इस मुलाकात पर अब कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। यह मंत्रणा ऐसे समय पर हो रही है जब एक दिन पहले ही छगन भुजबल ने sharad pawar पर जोरदार हमला किया था। उन्होंने आरोप लगाया था कि महाराष्ट्र में जिस तरह मराठा आरक्षण पर लोगों को भड़काया जा रहा है, उसके पीछे sharad pawar ही है। आज वह उनसे मिलने पहुंच गए हैं। क्या यह मुलाकात मराठा आरक्षण के मुद्दे पर है या फिर एजेंडे में कुछ और है? खबरों में बताया जा रहा है कि छगन भुजबल ने पवार से मिलने के लिए पहले से कोई सूचना भी नहीं दी थी। कुछ समय पहले यह भी अटकलें थीं कि भुजबल उद्धव ठाकरे की पार्टी में जा सकते हैं। हालांकि तब उन्होंने साफ कहा था कि वह एनसीपी के ही साथ है। sharad pawar ने ही एनसीपी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी बनाई थी, लेकिन कुछ महीने पहले भतीजे ने बगावत कर पार्टी तोड़ दी। चुनाव आयोग ने भी अजित पवार के गुट को असली एनसीपी माना। अब आज की मुलाकात से नए समीकरण बन सकते हैं। एक दिन पहले महाराष्ट्र के मंत्री छगन भुजबल ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार के प्रमुख sharad pawar पर परोक्ष हमला करते हुए दावा किया था कि विपक्षी महाविकास आघाड़ी एमवीए ने शाम पांच बजे बारामती से फोन आने के बाद 9 जुलाई को मराठा आरक्षण मुद्दे पर सर्वदलीय बैठक का बहिष्कार किया। भुजबल ने बारामती में रैली को संबोधित करते हुए कहा, जब सामाजिक मुद्दे सामने आते हैं तो यह उम्मीद की जाती है कि sharad pawar जैसे वरिष्ठ नेता को बैठक में आना चाहिए और अपने सुझाव देने चाहिए। पहले जानबूझकर बहिष्कार करना, फिर सलाह देना सही नहीं है। इस रैली को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी राकांपा प्रमुख अजित पवार ने भी संबोधित किया। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने 9 जुलाई को सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, लेकिन एमवीए नेता शामिल नहीं हुए। एमवीए नेताओं का दावा था कि मराठा आरक्षण के मुद्दे पर विपक्ष को विश्वास में नहीं लिया गया। भुजबल ने दावा किया, शाम पांच बजे बारामती से आए फोन के बाद विपक्षी नेता बैठक में नहीं आए। पुणे जिले का बारामती लोकसभा क्षेत्र राकांपा एसपी नेता sharad pawar का घर है। भुजबल ने कहा कि उन्होंने राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता विजय वडेट्टीवार और राकांपा एसपी नेता जितेंद्र आव्हाड को बैठक में शामिल होने के लिए कहा था। एनसीपी नेता ने कहा, मैंने आव्हाड से sharad pawar को भी बैठक में शामिल होने के लिए अपने साथ लेकर आने को कहा था। पवार साहब ने पूर्व प्रधानमंत्री दिवंगत वीपी सिंह द्वारा दिए गए आरक्षण को लागू किया और हम इसके लिए हमेशा उनके आभारी हैं।
भुजबल ने बारामती के मराठा, धनगर और ओबीसी समुदायों के लोगों के हितों की कथित रूप से अनदेखी करने के लिए विपक्ष पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा, बारामती के मराठा, माली और धनगर ओबीसी समुदायों के लोगों ने सुनेत्रा पवार या सुप्रिया सुले किसी को तो लोकसभा चुनावों में वोट दिया होगा। आप हमसे नाराज हो सकते हैं, लेकिन इन समुदायों को क्यों असहाय छोड़ रहे हैं? क्या उनके हितों की रक्षा करना आपका कर्तव्य नहीं है? सुले ने अजित पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार को हराकर बारामती लोकसभा सीट पर अपना कब्जा बरकरार रखा। सर्वदलीय बैठक के बहिष्कार के कारण राज्य विधानसभा में हंगामा हुआ और सत्ता पक्ष ने विपक्ष पर राजनीतिक लाभ के लिए जानबूझकर जातिगत तनाव भड़काने और आरक्षण मुद्दे को हल करने के लिए रचनात्मक रूप से काम नहीं करने का आरोप लगाया।